राम राम दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में हम आपके लिए जो राजस्थान का इतिहास है उससे संबंधित जो किसान आंदोलन है, जनजातियों के आंदोलन है, उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो लेके आए हैं। ये प्रश्न वो लेकर आए हैं जो पहले किसी न किसी परीक्षा में आए हुए हैं और आगे आने वाली परीक्षाओं के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध होने वाले हैं। जैसे REET है, CET है, पशु परिचर है, इन सभी की परीक्षाओं के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होने वाले हैं। तो देखते हैं पहला प्रश्न, गोविंद गिरी के नेतृत्व में हुए भील आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? जो गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील आंदोलन हुआ था उसको किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है एकी आंदोलन, शुद्धि आंदोलन, भगत आंदोलन और जनजाति आंदोलन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? किस नाम से जाना जाता है? जो भील आंदोलन गोविंद गिरी के नेतृत्व में हुआ था, भगत आंदोलन के नाम से जाना जाता है। क्या हो गया इसका सही आंसर? भगत आंदोलन। अगला प्रश्न देखो, भगत आंदोलन यह जो अब बताया था भगत आंदोलन, वह किस क्षेत्र में शुरू हुआ था? तो ऑप्शन दे रखा है उदयपुर, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, पाली और बाड़मेर, सिरोही। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। कहाँ हुआ शुरू हुआ था ये? डूंगरपुर और बांसवाड़ा, जो राजस्थान के दक्षिणी क्षेत्र में है। अगला प्रश्न है, भगत आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? अभी बताया था कि भगत आंदोलन गोविंद गुरु सिंह के द्वारा प्रारंभ किया गया था, उसके नेतृत्व में। अगला प्रश्न है, मीणा क्षेत्रीय सभा, जो मीणा क्षेत्रीय सभा है उसकी स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1933 में, 1923 में, 1943 में, 1913 में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, 1933 ईस्वी में मीणा क्षेत्रीय सभा की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, किसकी अध्यक्षता में मीणा जाति का एक विशाल सम्मेलन अप्रैल 1944 में, कब? 1944 में जो नीमका थाना में आयोजित हुआ था, उसका किसकी अध्यक्षता में हुआ था वो? ऑप्शन है शांति सागर जी महाराज, मगन सागर जी महाराज, हीरालाल शास्त्री और शोभालाल गुप्ता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। किसके नेतृत्व में, किसकी अध्यक्षता में हुआ था? मगन सागर जी महाराज के। अगला प्रश्न है, जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति, जो जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति का गठन किया गया वह किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शन है करौली, दौसा, नीमका थाना और खेतड़ी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। कहाँ पर हुई थी? नीमका थाना। अगला प्रश्न देखो, ऐतिहासिक स्थल जो मानगढ़ है वो राजस्थान के किस जिले में है? ऑप्शन है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर और प्रतापगढ़। तो ये तो सभी को पता होगा कि मानगढ़ दक्षिणी क्षेत्र में है, लेकिन कौन सा जिला है? तो ऑप्शन सही हो जाएगा इसका बांसवाड़ा में। कहाँ है? बांसवाड़ा। और बांसवाड़ा का सौ द्वीपों का शहर भी कहा जाता है बांसवाड़ा को।
अगला प्रश्न है, मानगढ़ संहार, जो मानगढ़ में नरसंहार हुआ था वह कब हुआ था, किस तारीख को हुआ था? मानगढ़ बांसवाड़ा में हुआ था, वो कब किस तारीख को हुआ था? ऑप्शन है 17 नवंबर 1913, 13 अक्टूबर 1913, 21 जनवरी 1914 और 23 मार्च 1914। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 17 नवंबर 1913 ईस्वी में मानगढ़ नरसंहार हुआ था। अगला प्रश्न है, गोविंद गुरु किस आंदोलन के नेता थे? जो गोविंद गुरु थे वह किस आंदोलन के नेता थे? ऑप्शन है भील आंदोलन के, किसान आंदोलन के, प्रजामंडल के और आर्य समाज के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, भील आंदोलन के नेता थे गोविंद गुरु। अगला प्रश्न देखो, गोविंद गुरु ने भीलों को संगठित करने के लिए कौन सा संगठन स्थापित किया था? भीलों को एकत्रित या संगठन करने के लिए कौन सा संगठन स्थापित किया था गोविंद गुरु ने? तो ऑप्शन है भील हितकारिणी सभा, भील सामुदायिक सभा, सम सभा और भगत पंथ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। कौन सी? संप सभा का संगठन स्थापित किया था भीलों को संगठित करने के लिए। अगला प्रश्न है, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में गोविंद गिरी ने मेवाड़, डूंगरपुर, गुजरात और मालवा के भील और गरासिया जाति को लोगों को संगठित करके ने के लिए सभा की स्थापना की थी। तो वह कौन सी सभा थी जो उन्होंने गठित की थी? ऑप्शन है समसभा, नीमड़ा सभा, मीणा क्षेत्रीय महासभा और परोपकारिणी सभा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो कौन सी थी? संप सभा थी, जो अठारह सौ तिरासी में इसने संप सभा की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, राजस्थान में भील और गरासिया के लोगों को संगठित करने के लिए समसभा की स्थापना की थी। तो अभी बताया था कि समसभा की स्थापना किसने की थी? गोविंद गुरु ने की थी, इनको सभी को संगठित करने के लिए। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध भगत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो अभी बताया था गोविंद गिरी ने किया था, लेकिन इसके साथ और कौन थे ये बताना पड़ेगा। ऑप्शन है गोविंद गिरी, गोपालिया और पूंजा धीरजी, माणिक्यलाल वर्मा गोविंद गिरी, जमुनालाल बजाज, विजय सिंह पथिक, गोविंद गिरी और मोतीलाल तेजावत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, गोविंद गिरी, गोपालिया और पूंजा धीरजी था भगत आंदोलन का नेतृत्व करने वाले। अगला प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सा कृषक आंदोलन भील जनजाति से संबंधित था? ऐसा कौन सा कृषक आंदोलन जो भील जनजाति से संबंध रखता था? तो ऑप्शन दे रखा है नीमूचाना, भगत, जकात और मेवाड़ पुकार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। कौन सा था? भगत आंदोलन।
अगला प्रश्न है, गोविंद गिरी वह किस जाति से संबंधित थे? तो ऑप्शन है भील, गरासिया, बंजारा और कालबेलिया। गोविंद गिरी ने सारे काम तो भीलों के लिए किए थे, तो अब इसी के आधार पर आप निकालोगे कि उसकी जाति भील थी। उसकी जाति भील नहीं थी, उसकी जाति थी बंजारा। किस जाति के थे गोविंद गिरी? बंजारा जाति के थे। अगला प्रश्न है, सामाजिक सुधारक गोविंद गुरु का जन्म हुआ था, मतलब किस परिवार में हुआ था? ऑप्शन है जमींदार परिवार में, बंजारा परिवार में, किसान परिवार में और पंडित परिवार में। तो इसका सही आंसर अभी बताया था कि वह एक बंजारा था, जो इसका जन्म बंजारा परिवार में हुआ था। अगला प्रश्न है, गोविंद गिरी की जो गतिविधियों का केंद्र 1911 और 1912 में कौन सा था? ऑप्शन है इडर, सूत, बेड़सा और खेड़ा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, बेड़सा था 1911 और 12 का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने डूंगरपुर और बांसवाड़ा में भील आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो ऑप्शन है दामोदर दास राठी, स्वामी गोविंद गिरी, अर्जुन लाल सेठी और जमुना लाल बजाज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा किसने किया था डूंगरपुर और बांसवाड़ा में भील आंदोलन का? तो ये तो सभी को पता है, अभी बताया था पहले प्रश्न में कि स्वामी गोविंद गिरी ने यह आंदोलन का नेतृत्व किया था। अगला प्रश्न है, मेवाड़, डूंगरपुर, सिरोही, बांसवाड़ा में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? किसका? शिव स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था वह किसने किया था? ऑप्शन है दामोदर दास राठी ने, अर्जुन लाल सेठी ने, स्वामी गोविंद गिरी ने और जमुनालाल बजाज ने। तो इसी का भी स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व भी किसने किया था? स्वामी गोविंद गिरी ने ही किया था। अगला प्रश्न देखो, बांसवाड़ा का जो मानगढ़ धाम था वह किस समुदाय से संबंधित था? जो नरसंहार हुआ था मानगढ़ में, जो बांसवाड़ा में है, उसमें वह किस समुदाय से संबंधित था? ऑप्शन है गुर्जर से, भील से, बनिया से और अहीर से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, भील से ही यह संबंधित था, भील समुदाय से। अगला प्रश्न है, राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में मानगढ़ को क्यों जाना जाता है? अभी बताया था कि मानगढ़ को किस वजह से जाना जाता है, ये बताना अपने को। तो ऑप्शन है आदिवासियों का अंग्रेजों द्वारा दमन, प्रसिद्ध पुरातात्विक किला, पौराणिक त्रिपुरा सुंदरी मंदिर, प्रथम आदिवासी राजा का अभिषेक स्थल। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, क्योंकि आदिवासियों का वहाँ पर अंग्रेजों के द्वारा दमन किया गया था, एक बहुत ही भयंकर नरसंहार किया गया था, वहाँ पर अनेकों की जान चली गई थी, अंधाधुंध गोलियां चलाई वहाँ पर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थान पर 1913 का भील विद्रोह हुआ था? ऑप्शन है डूंगरपुर, इडर, मानगढ़ और कुशलगढ़। तो अभी बताया था 1913 में ही नरसंहार किया गया था, वो कहाँ किया गया था? मानगढ़ में। अगला प्रश्न है, मानगढ़ धाम जो राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध है वह कहाँ पर स्थित है? और मानगढ़ धाम को किस नाम से और जाना जाता था? जलियांवाला बाग के नाम से जाना जाता है, राजस्थान का जलियांवाला बाग। तो यह अभी बताया था बांसवाड़ा में है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, बांसवाड़ा। यह कब हुआ था? 1913 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, किस नरसंहार को राजस्थान का जलियांवाला बाग कहा जाता है? अभी बताया था कि मानगढ़ बांसवाड़ा में जो नरसंहार हुआ था उसको राजस्थान का जलियांवाला बाग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, एकी आंदोलन के नेता कौन थे? ऑप्शन है मोहनदास करमचंद गांधी, जय नारायण व्यास, कुंभाराम आर्य और मोतीलाल तेजावत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, मोतीलाल तेजावत थे। एकी आंदोलन के जो प्रमुख नेता थे वो मोतीलाल तेजावत थे। अगला प्रश्न है, एकी आंदोलन किसने प्रारंभ किया? मतलब प्रश्न को घुमा घुमा कर अलग अलग तरीके से कई प्रकारों से पूछा जाता है अलग अलग परीक्षाओं में। तो, तो ये अभी बताया था कि एकी आंदोलन किसने प्रारंभ किया, उसका नेता कौन था, ये इस प्रकार से अलग घुमा घुमा कर प्रश्न पूछते हैं। तो इसका भी सही आंसर कौन सा हो जाएगा? मोतीलाल तेजावत। अगला प्रश्न है, मोतीलाल तेजावत सर्वाधिक योग्य नेता माने जाते हैं किसान आंदोलन, मजदूर आंदोलन, भील आंदोलन और छात्र आंदोलन के। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भील आंदोलनों के। मोतीलाल तेजावत किसके नेता माने जाते हैं? भील आंदोलनों के। अगला प्रश्न है, मोतीलाल तेजावत ने कहाँ के आदिवासियों का करबंदी आंदोलन प्रारंभ किया था? जब मोतीलाल तेजावत ने आदिवासियों का जो कर बंद करने का जो आंदोलन प्रारंभ किया था वह कौन सी जगह से किया था? ऑप्शन है कोटड़ा, सिरोही, झाडोल और पडोना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, झाडोल से उसने प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है, मोतीलाल तेजावत की भील संबंधित गतिविधियां जो एकी आंदोलन के माध्यम से किस स्थान से शुरू की गई थी? मोतीलाल तेजावत ने एकी आंदोलन शुरुआत की थी तो वह कहाँ से की थी? ऑप्शन है झाडोल, उदयपुर, नीमड़ा और डूंगरपुर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? झाडोल से। कहाँ से शुरू की थी? झाडोल से।
अगला प्रश्न है, मेवाड़ पुकार क्या थी? मतलब जो मेवाड़ पुकार के नाम से थी वह किसका नाम था? तो ऑप्शन दे रखा है शौर्य गाथा का, साप्ताहिक समाचार पत्र का, मासिक पत्रिका का या 21 सूत्रीय मांग पत्र का। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, 21 जो मांग सूत्रीय मांग पत्र था उसका नाम रखा गया था मेवाड़ पुकार। अगला प्रश्न है वही मेवाड़ पुकार। तो मेवाड़ पुकार के बारे में यह भी पूछ रहा है कि यह क्या था और किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो ऑप्शन दे रखा है केसरी सिंह बारहठ द्वारा रचित एक शौर्य गाथा थी, जयनारायण व्यास द्वारा संपादित एक मासिक पत्रिका थी, मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार एक मांग पत्र था जो महाराणा मेवाड़ को प्रस्तुत किया गया था, मेवाड़ प्रजामंडल का साप्ताहिक अखबार था। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। यह क्या था? मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार किया गया इक्कीस मांग, इक्कीस सूत्रीय मांग था। कितनी? 21 सूत्रीय मांग पत्र था जो महाराणा मेवाड़ को प्रस्तुत किया गया था। अगला प्रश्न है, मेवाड़ पुकार नामक 21 सूत्रीय मांग पत्र जो तैयार किया गया था वह किसके द्वारा तैयार किया गया था? अभी बताया था मोतीलाल तेजावत द्वारा यह तैयार किया गया था। अगला प्रश्न है, सुरजी भगत राजस्थान की किस जनजाति के धार्मिक और सामाजिक सुधारक नेता थे? तो ऑप्शन है भील जाति के, मीणा जनजाति के, गुर्जर जाति के, गरासिया जाति के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। किस जाति के थे? सुरजी भगत भील जाति के। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सॉरी निम्नलिखित में से शेखावटी में किस संगठन की स्थापना 1921 में असहयोग आंदोलन के प्रभाव से हुई थी? 1921 में हुई थी शेखावटी में। तो वह कौन सा संगठन था जो असहयोग आंदोलन के से प्रभावित होकर हुई थी? तो ऑप्शन है शेखावटी सुधार संघ, चिड़ावा सेवा समिति, शेखावटी किसान पंचायत और शेखावटी प्रजामंडल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, चिड़ावा सेवा समिति नाम था जिसने इसकी स्थापना 1921 में हुई थी। अगला प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म कृषक आंदोलन और उनके नेता का नाम सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन दे रखा है बिजोलिया, विजय सिंह पथिक, बूंदी नैनूराम, मेव यासीन शर्मा, बेंगू मघाराम वेद। तो इसमें से कौन सा असुमेलित है वह अपने को छांटना है। तो बिजोलिया विजय सिंह पतंग ये भी सही है, बूंदी नैनूराम ये भी सही है, मेव यासीन शर्मा ये भी सही है, बेंगू मघाराम ये गलत है। तो इस प्रश्न का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? D option. अगला प्रश्न है, निम्न में से लिखित में युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित है? मतलब इनमें से कौन सा सुमेलित है ये बताना है। ऑप्शन है रूपाजी कृपाजी बेंगू किसान आंदोलन, ये बिल्कुल सही है। नानक जी भीलदेव ये नहीं है। नानक जी ठाकरे बूंदी आंदोलन के ये भी नहीं है। देवा गुजर और भवानी शंकर ये भी नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, रूपाजी और कृपाजी किस आंदोलन से संबंधित है? बेंगू किसान आंदोलन से। और अभी पहले पूछा गया था ना बेंगू किसान आंदोलन का संबंध किन से था, तो रूपाजी और कृपाजी का था वो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो ऑप्शन दे रखा है बिजोलिया माणिक्यलाल वर्मा, बेंगू रामनारायण चौधरी, सीकर कल्याण सिंह और करौली कुंवर मदन सिंह। तो बिजोलिया का तो कौन था? माणिक्यलाल वर्मा, ये भी सही है। बेंगू का रामनारायण चौधरी ये भी सही है। सीकर का कल्याण सिंह नहीं था। करौली का कुंवर मदन सिंह ये भी सही है। तो इस प्रकार से इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? C option. ये सभी सही हैं, इनके नेता थे और ये इनका नेता नहीं था। अगला प्रश्न है, मेवाड़ में उन्नीस सौ अठारह सॉरी अठारह सौ इक्यासी का जो भील विद्रोह हुआ था वह कहाँ से शुरू हुआ था? खेरवाड़ा, बारापाल, कोटड़ा और रिखबदेव। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बारापाल। कहाँ से स्टार्ट हुआ था? बारापाल, जो अठारह सौ इक्यासी में हुआ था। अगला प्रश्न है, एक ही आंदोलन के नेता कौन थे जो 1920 में वर्तमान राजस्थान और गुजरात के आदिवासी बहुल सीमा क्षेत्रों में आंदोलनरत रहे हैं? तो उसका क्या नाम है जो एक ही आंदोलन के नेता थे? तो यह पहले भी बताया था कि एक ही आंदोलन के नेता कौन थे? मोतीलाल तेजावत। प्रश्न को हर परीक्षा में अलग प्रकार से घुमाकर पूछा जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला प्रश्न है, मोतीलाल तेजावत किस गांव के निवासी थे? तो ऑप्शन है फलासिया, सामलिया, कोलियारी और मानगढ़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। मोतीलाल जो तेजावत था वह कहाँ का था? कोलियारी का।
अगला प्रश्न है, एकी आंदोलन की शुरुआत 1921 में मोतीलाल तेजावत ने कहाँ से शुरू की थी? अब आ गया ना एकी आंदोलन, फिर से अलग से तरीके से प्रश्न को घुमाकर पूछ लिया। एकी आंदोलन की शुरुआत 1921 में हुई और वह मोतीलाल तेजावत के द्वारा की गई, लेकिन वह कहाँ से की गई ये पूछ लिया। तो ऑप्शन है देवलिया, सांवलिया, मंडफिया और मातृकुंडिया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, मातृकुंडिया से शुरू की थी। अगला प्रश्न है, डाबरा कांड किस क्षेत्र के किसानों से संबंधित है? जो डाबरा कांड था वह किस क्षेत्र के किसानों से संबंधित है? ऑप्शन है अलवर, भरतपुर, सीकर और जोधपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, जोधपुर से। अगला प्रश्न देखो, जनसाधारण में लोकप्रिय डूंगर जी और जवाहर जी किस जिले के निवासी थे? जो डूंगर जी और जवाहर जी थे वह किस जिले के निवासी थे? ऑप्शन है अजमेर, सीकर, जयपुर और जोधपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। कहाँ के थे? सीकर क्षेत्र के थे डूंगर जी और जवाहर जी। अगला प्रश्न है, मारवाड़ किसान आंदोलन का जो प्रमुख नेता था वह कौन था? ऑप्शन है जयनारायण व्यास, विजय सिंह पथिक, मोतीलाल तेजावत, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, जयनारायण व्यास थे मारवाड़ किसान आंदोलन के प्रमुख नेता। अगला प्रश्न है, पछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत किसके द्वारा रचित किया गया था? पछीड़ा नामक जो लोकप्रिय गीत था वह किसके द्वारा रचित किया गया था? ऑप्शन दे रखा है दुर्गा प्रसाद चौधरी, सुमनेश जोशी, माणिक्यलाल वर्मा और जयनारायण व्यास। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, माणिक्यलाल वर्मा द्वारा यह रचित किया गया था लोकप्रिय गीत। अगला प्रश्न है, पीड़ितों का पछीड़ा नामक गीत किसकी रचना है? वो तो क्या था पछीड़ा, और यह है पीड़ितों का पछीड़ा, यह किसके द्वारा रचित किया गया है? जयनारायण व्यास, नैनू शर्मा, विजय सिंह पथिक और शिवराज जोशी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन, विजय सिंह पथिक के द्वारा रचित की गई है। कंफ्यूज मत होना, पीड़ितों का पछीड़ा तो विजय सिंह पथिक और माणिक्यलाल वर्मा किसके द्वारा? पछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत का रचयिता थे। अगला प्रश्न देखो, किसानों पंचायतों को मजबूत बनाने की दृष्टि से किस वर्ष पूर्वी मेवाड़ परिषद की स्थापना की गई? मतलब किसान पंचायतों को मजबूत करने के लिए पूर्वी मेवाड़ परिषद की स्थापना की गई, वह किस वर्ष की गई? ऑप्शन दे रखा है 1930, 1915, 1922 और 1931। तो इनमें से कौन सा सही है? सी ऑप्शन, 1922 में पूर्वी मेवाड़ परिषद की स्थापना की गई थी।
अगला प्रश्न देखो, अंजुमन खादिम उल इस्लाम की स्थापना निम्न में से किस रियासत में हुई थी? अंजुमन खादिम उल इस्लाम की जो स्थापना हुई वह किस रियासत में हुई थी? ऑप्शन है अजमेर, जयपुर, जोधपुर और अलवर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। कहाँ हुई थी? अलवर में। अगला प्रश्न देखो, 1932 ईस्वी में राजस्थान का मेव किसान आंदोलन किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? जो मेव किसान आंदोलन हुआ था वह 1932 में हुआ था, लेकिन वह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ऑप्शन है प्रताप सिंह के में, मोहम्मद हादी के में, अलवर महाराजा जय सिंह के में, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर मोहम्मद हादी के नेतृत्व में मेव किसान आंदोलन का ने आयोजन हुआ था, जो 1932 में हुआ था। अगला प्रश्न देखो, कांगड़ कांड का संबंध किस किसान आंदोलन से है? जो कांगड़ कांड हुआ था वह किस किसान आंदोलन से संबंधित है? ऑप्शन है दे रखा है शेखावटी क्षेत्र के किसान आंदोलन से, जोधपुर राज्य के किसान आंदोलन से, बूंदी राज्य के किसान आंदोलन से, बीकानेर राज्य के किसान आंदोलन से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, बीकानेर राज्य के किसान के आंदोलन से था कांगड़ कांड। अगला प्रश्न देखो, 23 नवंबर 1931 को भरतपुर में व्यापक किसान विरोध का आयोजन किया गया, जिसके कारण उनकी गिरफ्तारी से लघु किसान आंदोलन समाप्त हुआ। तो वह किसकी गिरफ्तारी की वजह से वह किसान आंदोलन समाप्त हुआ? तो ऑप्शन दे रखा है कुंभाराम आर्य, जयनारायण व्यास, नाथूराम शर्मा और भोजी लंबरदार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, भोजी लंबरदार के गिरफ्तार होने पर यह किसान आंदोलन समाप्त हो गया। कहाँ किया था उन्होंने? भरतपुर में, 23 नवंबर 1931 में। अगला प्रश्न देखो, भरतपुर का जाट नेता जिसने शेखावटी के किसानों को कृषक आंदोलन के लिए प्रेरित किया था, ऐसा कौन सा भरतपुर का जाट नेता था जिसने शेखावटी के किसानों को कृषक आंदोलन के लिए प्रेरित किया? तो ऑप्शन दे रखा है चंद्रभान, घासीराम, मूलाराम और देशराज। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, देशराज जाट नेता था जो शेखावटी के कृषकों को, किसानों को आंदोलन करने के लिए प्रेरित किया था। अगला प्रश्न देखो, दूधवा खारा किसान आंदोलन था वह किस राज्य से संबंधित है? दूधवा खारा किसान आंदोलन है वह कहाँ से संबंधित है? ऑप्शन है जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर और जयपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। कहाँ का था? बीकानेर का था दूधवा खारा किसान आंदोलन।
अगला प्रश्न है, किसान आंदोलन, जो सीकर में किसान आंदोलन हुआ, उल्लेखनीय महिला नेता कौन थे? उनमें जो महिलाएं थी वह कौन थी? ऑप्शन दे रखा है धापी दादी, किशोरी देवी, जानकी देवी बजाज, अंजना देवी चौधरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, धापी दादी थी जो महिला नेता सीकर आंदोलन में थी। अगला प्रश्न है, किसके नेतृत्व में शेखावटी किसान आंदोलन में महिलाओं ने भाग लिया था? जो शेखावटी में किसान आंदोलन हुआ था उसमें महिलाओं ने भाग लिया था, तो किसके नेतृत्व में लिया था? ऑप्शन है किशोरी देवी में, उत्तमा देवी में, रमा देवी या दुर्गा देवी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, किशोरी देवी जो महिला थी वह उन, उसने किसान आंदोलन में महिलाओं को भाग लेने के लिए प्रेरित किया और उनका नेतृत्व किया। अगला प्रश्न है, शेखावटी जकात आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? जो शेखावटी जकात आंदोलन था उसका नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन दे रखा है पंडित नरोत्तम लाल जोशी, पंडित टोडरमल, पंडित रामकरण आसोपा और पंडित अभिन हरि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। कौन था? पंडित नरोत्तम लाल जोशी के नेतृत्व में यह शेखावटी जकात आंदोलन हुआ। अगला प्रश्न है, शेखावटी किसान आंदोलन सन 1947 में किसके प्रयासों से समाप्त हुआ था? जो शेखावटी किसान आंदोलन 1947 में समाप्त हुआ वह किसके प्रयासों से समाप्त हुआ था? ऑप्शन है जमुनालाल बजाज, जयनारायण व्यास, माणिक्यलाल वर्मा और हीरालाल शास्त्री। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, हीरालाल शास्त्री के प्रयासों से यह समाप्त हुआ 1947 में। अगला प्रश्न देखो, शेखावटी में जो जाट आंदोलन निम्नांकित में से किस वर्ष में हुआ था? जो शेखावटी में जाट आंदोलन हुआ था वह किस वर्ष हुआ था? तो ऑप्शन दे रखा है 1927, 1925, 1912 और अठारह सौ सत्तानवे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। कब हुआ था? 1925 में जाट आंदोलन हुआ था शेखावटी में। अगला प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सा स्थान 1920 के किसान आंदोलनों के दौरान शेखावटी के पंच पाणों ठिकानों में से एक नहीं था? तो 1920 में जो किसान आंदोलन हुए थे उसके दौरान शेखावटी के पंच पाणे ठिकानों में से एक नहीं था। तो ऑप्शन है ढूंढलोद, मलसीसर, मंडावा और श्री माधोपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, श्री माधोपुर ठिकाना नहीं था पंचपाणों में। ढूंढलोद, मलसीसर और मंडावा ये पंचपाणों के जो ठिकाने थे किसान आंदोलन उनमें सम्मिलित थे।
अगला प्रश्न देखो, बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन है जमनालाल बजाज, नैनूराम, रामनारायण चौधरी और अर्जुन लाल सेठी। तो इसका सही आंसर होगा सी ऑप्शन। किसके नेतृत्व में किया गया था बेंगू किसान आंदोलन? रामनारायण चौधरी के। अगला प्रश्न है, बरड़ का किसान आंदोलन किस रियासत से संबंधित है? जो बरड़ का किसान आंदोलन है वह किस रियासत से संबंधित है? ऑप्शन है मेवाड़, बूंदी, सिरोही और जयपुर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सॉरी बूंदी। जो बरड़ का किसान आंदोलन था वह किस रियासत से था? बूंदी से। अगला प्रश्न है, बरड़ किसान आंदोलन को संगठित करने वाला राजस्थान सेवा संघ हड़ौती की शाखा का नेता कौन था? जो बरड़ किसान आंदोलन को संगठित करने वाला जो राजस्थान सेवा संघ हड़ौती था उस शाखा का नेता कौन था? ऑप्शन है रामनारायण चौधरी, विजय सिंह पतिंग, स्वामी गोपाल दास और नैनूराम शर्मा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। कौन था? नैनूराम शर्मा। अगला प्रश्न है, बूंदी किसान आंदोलन के नेता कौन थे? मतलब घुमाकर फिर से पूछा है कि बूंदी किसान के आंदोलन के नेता कौन थे, तो वो कौन थे? नैनूराम, नैनूराम शर्मा। अगला प्रश्न है, ढाबी के किसान आंदोलन में झंडा गीत गाते गाते राज्य पुलिस की गोली से कौन शहीद हुआ था? जो झंडा गीत गाते गाते पुलिस की गोली से शहीद हो गया था वह डाबी के किसान आंदोलन में, तो वह कौन किसान था? ऑप्शन है रूपाजी बाकड़, कृपाजी धाकड़ और नानक जी भील और बाल मुकुंद पीलवा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कौन था? नानक जी भील था, जिसने झंडा गीत गाते गाते पुलिस की गोली खाकर शहीद हो गए थे। अगला प्रश्न है, नीमूचना किसान आंदोलन हत्याकांड राजपुताना की किस रियासत में हुआ था? जो नीमूचना किसान आंदोलन कांड हुआ था वह कहाँ पर हुआ था? तो ऑप्शन है भरतपुर, जैसलमेर, अलवर और मेवाड़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। कहाँ हुआ था नीमूचना किसान आंदोलन हत्याकांड? अलवर जिले में हुआ था। यहाँ पर भी बहुत ही नरसंहार तरीके से गोलियां चलाई गई थी। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस नरसंहार को गांधी जी ने दोहरी डायरशाही की संज्ञा दी थी? राजस्थान में किस संहार को गांधी जी ने दोहरी डायरशाही की संज्ञा दी थी? ऑप्शन है बेंगू, मानगढ़, नीमूचना और डाबी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। किसको दी थी? नीमूचना को दोहरी डायरी शाही की संज्ञा दी थी।
अगला प्रश्न है, नीमूचना कांड के समय अलवर का शासक कौन था? ऑप्शन है महाराजा बने सिंह, महाराजा तेज सिंह, महाराजा विनय सिंह और महाराजा जय सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, महाराजा जय सिंह थे नीमूचना कांड के समय अलवर के शासक। अगला प्रश्न है, 1925 में अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन आयोजित हुआ था, वह कहाँ पर हुआ था? 1925 में हुआ था अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन। तो ऑप्शन दे रखा है सीकर कुदर में, चूरू मलसीसर में, जयपुर चोमू में और अजमेर के पुष्कर में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, अजमेर के पुष्कर नामक स्थान पर अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन हुआ था 1925 में। कब हुआ था? 1925 में। अगला प्रश्न देखो, बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान प्रवर्तित विद्या प्रचारिणी सभा के प्रवर्तक कौन थे? जो विद्या प्रचारिणी सभा थी उसके प्रवर्तक कौन थे? ऑप्शन है राम नारायण चौधरी, विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा और जमुनालाल बजाज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, विजय सिंह पथिक थे। अगला प्रश्न देखो, बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान 1922 के समझौते के प्रति बिजोलिया जागीरदार का रवैया क्या था? पूर्ण रूप से स्वीकार, लागू करने को मना किया, महाराणा के विवेक पर छोड़ दिया, ब्रिटिश सरकार को प्रेषित कर दिया। तो इसका सही आंसर क्या होगा? उन्होंने क्या किया था? लागू करने को मना कर दिया था उन्होंने। अगला प्रश्न देखो, निम्न में से निम्नलिखित सूची में से उन नेताओं को चुनिए जिन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था। इनमें से कौन-कौन से नेता थे जिन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था? साधु सीताराम दास, विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा और नारायण जी पटेल। तो साधु राम सीताराम दास भी थे, विजय सिंह पथिक ये भी थे, माणिक्यलाल वर्मा ये भी थे और नारायण जी पटेल यह भी थे। तो इस प्रश्न का सही आंसर कौन सा हो जाएगा जिसमें 1 2 3 4 4 दे रखे हैं, तो डी ऑप्शन हो गया। कौन सा हो गया? D option. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित द्वितीय जांच जो आयोग था उसका सदस्य नहीं था? जो बिजाल, बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित द्वितीय जांच आयोग की गठन किया गया था उसमें सदस्य कौन सा नहीं था इनमें से? तो ऑप्शन दे रखा है रमाकांत मालवीय, ठाकुर राज सिंह, मेहता तख्त सिंह और बिंदुलाल भट्टाचार्य। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन, बिंदुलाल भट्टाचार्य इस समिति के सदस्य नहीं थे।
अगला प्रश्न है, इनमें से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं था? ऑप्शन है छगनलाल चौपासनी वाला, जिसे छगन राज भी कहा जाता है, विजय सिंह पथिक, सीताराम दास, माणिक्यलाल वर्मा। तो अभी ये तीनों तो थे, कौन नहीं था? ए छगनलाल चौपासनी वाला। अगला प्रश्न देखो, 1903 में किसने अपनी जागीरी क्षेत्र में चौरी कर लगाया जिसे प्रत्येक को अपनी पुत्री के विवाह के समय देना अपेक्षित था? जो चौरी कर लगाया वह पुत्री के विवाह के समय देना बताया, तो वह 1903 में लगाया था। तो वह किसने लगाया? तो ऑप्शन है भूप सिंह ने, राव कृष्ण सिंह ने, राव पृथ्वी सिंह ने और केसरी सिंह ने। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, राव कृष्ण सिंह ने यह चौरी कर लगाया, जो कब लगाया? 1903 में। अगला प्रश्न देखो, ट्रेंच कमीशन, जो ट्रेंच कमीशन था वह किससे संबंधित था? ऑप्शन है बेंगू किसान आंदोलन से, अलवर किसान आंदोलन से, बिजोलिया किसान आंदोलन से और सीकर किसान आंदोलन से। जो ट्रेंच कमीशन था वह किससे संबंधित था? तो यह ए ऑप्शन, किस सही आंसर क्या हो जाएगा? बेंगू किसान आंदोलन से था ट्रेंच कमीशन। अगला प्रश्न देखो, 1890 के दौर में बिजोलिया के जो जागीरदार थे वह कौन थे? जो 1890 के दौर में बिजोलिया के जागीरदार थे वह कौन थे? ऑप्शन है चौहान, परमार, राणावत और शक्तावत। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। कौन थे? परमार जागीरदार थे 1890 के दौर में बिजोलिया के। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किसान आंदोलन के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? जो राजस्थान किसान आंदोलन का जनक के रूप में जाना जाता है वह किसे जाना जाता है? ऑप्शन है कोमल कोठारी, विजय सिंह पथिक, जाबरमल शर्मा और गोकुल भाई भट्ट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, विजय सिंह पथिक को राजस्थान का किसान आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन कौन सा था? जो राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन माना जाता है पहला, वह कौन सा था? तो ऑप्शन है एक ही किसान आंदोलन को, बिजोलिया किसान आंदोलन को, बेंगू किसान आंदोलन को और दूधवा खारा किसान आंदोलन को। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, बिजोलिया किसान आंदोलन को राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन माना जाता है।
अगला प्रश्न है, राजस्थान में संगठित किसान आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? जो किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था संगठित प्रकार से, तो वह कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन है बिजोलिया में, बेंगू में, अलवर में और सीकर में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन, बिजोलिया में हुआ था, जो संगठित प्रकार से किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, ऊपर माल पंच बोर्ड का गठन किया गया था। जो ऊपर माल पंच बोर्ड का गठन किया गया था तो वह किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है साधु सीताराम दास ने किया था, मन्ना पटेल ने, मोतीलाल तेजावत ने और विजय सिंह पथिक ने। तो इसका सही आंसर क्या होगा? जो ऊपर माल की गठन किया गया था वह विजय सिंह पथिक ने किया था, ऊपर माल पंच बोर्ड की गठन। अगला प्रश्न है, किसान पंचायत, जो किसान पंचायत थी जिसकी स्थापना 1916-17 में हुई थी। किसान पंचायत की स्थापना कब हुई थी? 1916 और 17 में हुई थी। तो इसका गठन का संबंध कहाँ से था? ऑप्शन है जयपुर से, शेखावटी से, डूंगरपुर से और बिजोलिया से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, बिजोलिया से था किसान पंचायत का, जिसकी स्थापना कब मानी जाती है? 1916 और 17 में। अगला प्रश्न है, साधु सीताराम दास का जन्म कहाँ हुआ था? यह बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित थे, तो इनका जन्म ही बताना है कि कहाँ हुआ था। तो ऑप्शन है बिजोलिया में, मंडोर में, टोंक में और बीकानेर में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन। कहाँ हुआ था इसका जन्म? बिजोलिया में, और बिजोलिया किसान आंदोलन से ही ये नेतृत्व किया था साधु सीताराम दास ने। अगला प्रश्न है, साधु सीताराम दास, सीताराम साधु राजस्थान के किस आंदोलन से संबंधित थे? अभी बताया था कि साधु सीताराम दास किस आंदोलन से संबंधित थे? बिजोलिया किसान आंदोलन था, उससे संबंधित थे और बिजोलिया में ही इनका जन्म माना जाता है। अगला प्रश्न है, श्रीमती रमा देवी राजस्थान के किस किसान आंदोलन से संबंधित रही है? जो रमा देवी है वह राजस्थान के किस आंदोलन से संबंधित रही है? ऑप्शन है बेंगू किसान आंदोलन, बिजोलिया किसान आंदोलन, बरड़ किसान आंदोलन और बीकानेर किसान आंदोलन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित रही है श्रीमती रमा देवी। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो भी हमारे चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। और आगे अगले टॉपिक पर लेकर हम वीडियो आएंगे जो आप अगले वीडियो में मिलते हैं। आप तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।